नमस्कार मेरे जवानों, कैसे हो सब? स्वागत है फिर से आपका Goal Achievers में। तो दोस्तों, बहुत से लोगों का सपना होता है कि वो indian army ज्वाइन करें। indian army हमको बहुत से ऐसे अवसर प्रदान करता है जिससे हम indian army ज्वाइन करने के सपने को पूरा कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि किन-किन तरीकों से आप indian army ज्वाइन कर सकते हो। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कहना चाहूँगा कि जिस प्रकार आप अपने indian army को ज्वाइन करने के सपने के लिए मेहनत करते हैं, उसी प्रकार हम आपके लिए दिन रात मेहनत करके आपके पास सही समय पे सही बातें और ज्ञान पहुंचाते हैं। हमारे और आपके इसी प्रयास और मेहनत के लिए एक सब्सक्राइब और एक लाइक तो बनता ही है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे तीन तरीकों के बारे में जिससे आप हमारी आर्मी ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारा आर्मी फोर्थ स्ट्रॉन्गेस्ट आर्मी है और सबसे बेहतरीन बात हमारे आर्मी की ये है कि यहाँ पे कोई कास्ट, रिलीजन, रिजर्वेशन प्रोविज़न नहीं होता है। वीडियो में आगे बढ़ते हुए मैं आपको बता दूं कि आज हम बात करने वाले हैं तीन तरीकों के बारे में जिससे हम indian army ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि हमारी आर्मी फोर्थ स्ट्रॉन्गेस्ट आर्मी है और इसमें कोई कास्ट, रिलीजन, रिजर्वेशन प्रोविज़न नहीं है। तो दोस्तों, ट्वेल्थ के बाद career को लेकर बहुत से युवा कंफ्यूज हो जाते हैं। इसके वजह से वो indian army के career अपॉर्चुनिटी को नेग्लेक्ट कर देते हैं। तो हम आपको बता दें, indian army आपको शानदार career प्रदान करता है और सालाना इसमें 20 से लेकर पैंतीस हज़ार लोग भर्ती लेते हैं। indian army हमें बहुत सी अच्छी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करता है, जैसे job security, pension after retirement, good salary package अथवा। लेकिन इन सब चीज़ों से ऊपर indian army आपको मातृभूमि की सेवा करने का अवसर प्रदान करता है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप indian army में किस पोस्ट पे काम कर रहे हैं। indian army का हिस्सा होना ही अपने आप में गर्व की बात है। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि किन तीन तरीकों से हम indian army ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों, पहला तरीका ये है कि एनडीए, जिसका फुल फॉर्म है नेशनल डिफेंस एकेडमी, जो कि खड़कवासला पुणे में स्थित है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि दुनिया का यह फर्स्ट एकेडमी है जहां पे आर्मी, नेवी और एयरफोर्स तीनों की तैयारी साथ में होती है। एनडीए के लिए साल में दो बार 320 वैकेंसीज निकलती है। 208 indian army के लिए, 70 इंडियन एयरफोर्स के लिए, 42 इंडियन नेवी के लिए। एनडीए एग्ज़ाम यूपीएससी से दो बार करवाया जाता है और इसके नोटिफिकेशन जून और दिसंबर के महीने में निकलते हैं। अब बात करते हैं इसके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की।
अगर आप टेन प्लस टू में हैं या फिर टेन प्लस टू को पास कर चुके हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। अगर आप एनडीए के ज़रिए इंडियन नेवी और इंडियन एयरफोर्स में जाना चाहते हैं तो आपके पास टेंथ प्लस टू में फिजिक्स और मैथमेटिक्स का होना अनिवार्य है। एनडीए के थ्रू indian army में आप किसी भी स्ट्रीम से अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपकी एज साढ़े सोलह से साढ़े उन्नीस के बीच में होनी चाहिए, यानी अगर आपकी एज सोलह से कम या फिर उन्नीस से ज़्यादा है तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते। एनडीए के लिए सिर्फ अनमैरिड मेल कैंडिडेट्स ही अप्लाई कर सकते हैं, फीमेल कैंडिडेट्स इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते। एनडीए एग्ज़ाम अप्लाई करने के लिए आप यूपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट upsc.gov.in पे जाकर अप्लाई कर सकते हैं। अगर बात करें इसके सिलेक्शन प्रोसीजर की, तो एनडीए में सिलेक्ट होने के लिए आपको पहले रिटन एग्ज़ाम क्लियर करना होता है और रिटन एग्ज़ाम क्लियर करने के बाद आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है और इस इंटरव्यू को कहते हैं एसएसबी इंटरव्यू। अगर आप एसएसबी इंटरव्यू पूरा कर लेते हैं तो आपको तीन साल के लिए नेशनल डिफेंस एकेडमी को भेजा जाता है और वहाँ से एक साल के लिए Indian army military academy Dehradun में भेजा जाता है। अब हम आगे बढ़ेंगे अपने दूसरे तरीके की ओर। तो दोस्तों, इसे कहते हैं टीईएस एंट्री। टीईएस यानी टेक्निकल एंट्री स्कीम। ये एक टेक्निकल एंट्री होती है और इसके थ्रू आप indian army को एज एन इंजीनियर ज्वाइन कर सकते हैं। टीईएस एग्ज़ाम साल में दो बार कंडक्ट किए जाते हैं और indian army टीईएस के लिए साल में दो बार नब्बे वैकेंसीज निकालता है। टीईएस एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन मई से जून और अक्टूबर से नवंबर में आता है। अब बात करते हैं इसके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। इस एंट्री के लिए केवल साइंस वाले स्टूडेंट ही एलिजिबल हैं। इसके लिए आपके पास टेंथ प्लस टू में फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स में एग्रीगेट परसेंटेज 70% और उससे ज़्यादा होना चाहिए। इसके लिए आपकी एज लिमिट साढ़े सोलह से साढ़े उन्नीस के बीच में होनी चाहिए, यानी कि अगर आप साढ़े सोलह से कम हैं या फिर उन्नीस से ज़्यादा हैं तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते। इस एंट्री के लिए केवल अनमैरिड मेल कैंडिडेट्स ही अप्लाई कर सकते हैं और इससे अप्लाई करने के लिए आप indian army की official website join Indian army dot nic dot in पे जाकर अप्लाई कर सकते हैं।
अब बात करते हैं इसके सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में। तो इसमें कैंडिडेट्स को एसएसबी इंटरव्यू के लिए कट ऑफ लिस्ट के आधार पर बुलाया जाता है। इसकी टोटल ट्रेनिंग ड्यूरेशन पाँच साल की होती है, जिसमें से चार साल आपको आर्मी के इंजीनियरिंग कॉलेज में टेक्निकल नॉलेज दी जाती है और एक साल ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी गया में बेसिक मिलिट्री ट्रेनिंग दी जाती है। तो दोस्तों, चलो अब बढ़ते हैं हमारे आखिरी तरीके के बारे में। तो दोस्तों, इस तरीके को सोल्जर एंट्री स्कीम कहते हैं। हर साल अलग अलग जगहों पर Indian army recruitment rally organise करती है, जिसके नोटिफिकेशन आपको indian army के ऑफिशियल वेबसाइट और लोकल न्यूज़पेपर्स में मिल जाएंगे। इन रैलीज में Indian army physical test, medical test और रिटन टेस्ट के आधार पर कैंडिडेट्स को सिलेक्ट करती है। तो दोस्तों, आगे बढ़ते हुए मैं आपको बता दूं कि इन रैलीज के माध्यम से आप indian army की अलग-अलग रैंक के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि soldier general duty, soldier clerk, soldier tech, soldier nursing assistant और सोल्जर ट्रेड्समैन। इन सभी पोस्ट के लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अलग-अलग होती हैं। सोल्जर जनरल ड्यूटी के लिए आपकी एज लिमिट साढ़े सत्रह से इक्कीस साल के बीच में होनी चाहिए और इसके लिए आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन टेंथ होनी चाहिए। यानी अगर आप टेंथ क्लास में मिनिमम थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स से क्लियर हैं तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। और अगर आप सोल्जर क्लर्क्स के लिए, सोल्जर टेक के लिए, सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट के लिए और सोल्जर ट्रेड्समैन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए आपकी एज लिमिट साढ़े सत्रह से तेईस ईयर्स के बीच में होनी चाहिए। सोल्जर क्लर्क के लिए अप्लाई करने के लिए आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन टेंथ प्लस टू में मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ मैथ्स और इंग्लिश में फोर्टी परसेंट मार्क्स के साथ होना ज़रूरी है। अगर आप सोल्जर टेक के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन टेन प्लस टू में मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स में मिनिमम फोर्टी परसेंट मार्क्स होना ज़रूरी है। और अगर आप सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन टेन प्लस टू में मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में मिनिमम फोर्टी परसेंट का होना ज़रूरी है। सोल्जर ट्रेड्समैन के लिए टेंथ आईटीआई और एट पास अप्लाई कर सकते हैं। तो ये थी indian army को ज्वाइन करने के तीन तरीके, जिसके थ्रू टेन प्लस टू क्लियर करने के बाद indian army ज्वाइन किया जा सकता है। तो दोस्तों, इस वीडियो को लेकर अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन होगा तो आप कमेंट में ज़रूर पूछना और वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि हर ज़रूरतमंद तक वीडियो पहुंच सके। अब इसी के साथ मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।